हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करें हैं Premature baby की। अक्सर जो हम आसपास सुनते हैं कई बार कि किसी को सतवां बच्चा हुआ है या किसी को अठवां सा बच्चा हुआ है, तो वो अक्सर जो है प्री मैच्योर होते हैं बच्चे, यानी जो उनका पूरा टाइम होता है उससे पहले बच्चे जब हो जाते हैं तो उनको प्री मैच्योर कहते हैं। तो आज हम उनकी देखभाल की जो है टिप्स बता रहे हैं और उनको किस तरीके से आपको फीड कराना चाहिए और उनको क्या ज़्यादा चीज़ अच्छी रहती है उनकी सेहत के लिए, वो आज हम आपको सब बता रहे हैं। इससे पहले जो भी चैनल पर नए हैं जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नई नई जानकारियाँ पाने के लिए। और चलिए आज बात कर रहे हैं Premature baby की। अक्सर हम जानते हैं कि Premature baby किसको कहा जाता है। जिन शिशुओं का जन्म यानी जो बच्चे छत्तीसवें सप्ताह से पहले हो जाते हैं उन्हें Premature baby कहते हैं। ऐसे बच्चे के सभी अंग अच्छी तरह से विकसित नहीं होते हैं। इसके अलावा उनका जो इम्यून सिस्टम होता है वो काफ़ी वीक होता है। Premature babies पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाता है जो नॉर्मल डिलीवरी होती है या नॉर्मल बच्चे होते हैं उनकी अपेक्षा। तो आज हम उसको देखभाल का तरीका आपको बता रहे हैं, उनको आपको फीड करने का तरीका बता रहे हैं कि आप उन बच्चों को किस तरीके से फीड कराएं। का जन्म गर्भ में नवें महीने की अवधि पूरी होने से पहले ही हो जाता है। मेडिकल साइंस की मदद से या घर पर इन बच्चों की अच्छी देखभाल आप कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा आपको अवेयर होने की ज़रूरत है उस समय। ध्यान दीजिए जिनके भी Premature baby हुए हैं और उनकी देखभाल आपको किस तरीके से करनी है वो हम आपको बताते हैं। जो Premature baby होते हैं बच्चों को फार्मूला मिल्क की जगह आपको ब्रेस्ट फीड करवाना चाहिए, क्योंकि ब्रेस्ट फीड में जो पूरे पोषक तत्व होते हैं वो जो बच्चे को मिलने चाहिए थे वो उस समय जो नहीं मिले वो आपके ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान उसको पूरी तरह से मिल जाएंगे। कम से कम दिन में, पूरे दिन में आठ से दस बार दूध पिलाएं और लगभग लगभग तीन से चार घंटे का जो है बीच में आप गैप रख सकते हैं। बीच बीच में आप देखते रहें कि अगर बच्चे को ज़रूरत है तो आप बीच में भी पिला सकते हैं, लेकिन तीन से चार घंटे का गैप जो है बहुत अच्छा रहता है Premature baby की फीडिंग के लिए। जो बच्चा है, जो उसकी ग्रोथ हो रही है, उसका आप एक चार्ट बनाकर रख सकते हैं। अगर आप चार्ट बनाकर रखते हैं तो आपको पता रहता है बच्चे का वज़न कितना है, बच्चा किस टाइम फीडिंग कर रहा है और बच्चा जो है किस तरीके से आपका बच्चा जो है डेवलप कर रहा है। तो आप एक ट्रैक बना लीजिए और एक चार्ट बना लीजिए, तो इससे बहुत बेनिफिट मिलेगा आपको उसकी देखभाल करने का। की देखने की शक्ति, उनकी आंखों की बनावट और सुनने की शक्ति तथा अन्य बच्चों की तुलना में थोड़ा सा अलग प्रतीत होता है। इसके लिए समय समय पर जो है आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करते रहना चाहिए, बच्चे की जांचें कराते रहना चाहिए, तो वो बहुत ज़्यादा आपको सहायता करेगा बच्चे की जो है देखभाल करने में। Premature babies होते हैं उनको अक्सर जो है नींद बहुत ज़्यादा आती है।
उनकी नींद का आपको स्पेशल ध्यान रखना है, बीच-बीच में उनको चेक करते रहना है, क्योंकि उनकी जो नींद है वो गर्भ की जगह बजाय बाहर जो है वो पूरी होती है, तो इसलिए आप थोड़ा सा ध्यान ज़्यादा दीजिए उनकी नींद के विषय में। उनको जो है आप कमर के बल लेटाएं, पेट के बल बिल्कुल नहीं लेटाना चाहिए प्री मेच्योर बेबीज़ को, क्योंकि उससे वो उनको दिक्कत होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। थोड़ी सी देखभाल करने से और जो आपके दो तीन महीने जो पहले बच्चा हो गया है, थोड़ी सी देखभाल करने से जो बच्चा है वो पूरी तरह से डेवलप हो जाएगा और बहुत अच्छा जो है रिज़ल्ट आपको देखने को मिलेगा। तो जब भी आप देखभाल करें, थोड़ा सा उनके नहाने का, उनके सोने का पूरा ध्यान रखिए और हल्की हल्की मसाज भी उनकी करते रहें बीच बीच में, तो बहुत बेनिफिट मिलेगा। उम्मीद करते हैं जिनके प्री मेच्योर बेबीज़ हैं उनको ये जानकारी ज़रूर पसंद आएगी। अगर जानकारी पसंद आती है तो इसको शेयर कीजिए और साथ ही साथ जो भी चैनल पर नए हैं जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी ही नई नई जानकारियाँ पाने के लिए। Thank you.
इसमें एक भी।